प्यारे विद्यार्थियों मैं कुल्दीप सिंग आप सब विद्यार्थियानू इस जमाद देविच जी आयनू आखदा हां ते अज असी पढ़न जा रहे हां ग्यारमी जमाद देविचों पाग दी जा साहिद इत्यास साहिद देविच असी इस दी काल बंड कर चुके हां इस तो पहला नाथा जोगियां दी कवता दे बारे जान चुके हां ते अग्ये असी पढ़न जा रहे हां वीर काव दे बारे वीर कावतारा है जड़ी एहे आधकाल दे विच उपजी ते अपना विशेश थन रख दी है इस दे विच असी गल करांगे आधकाल दे विच जो सानू मिल दिया हां छे लोग वारां आधकाल दे विच सानू शे लोग वारां प्राप्त हों दिया हां इनना दा करता कौन है इना दे बारे जादा जानकारी सानू नहीं मिल दी ते इस दी असी जानकारी इस जमात दे विच लेनी है वीर कावतारा दे विच वारते जांग नामा आजांदे हन पर जांग नामा है जिडा वो अग्गे चल के सानू प्राफ्त हुंदा है इस काल दे विच सानू एह शे लो लोगवारां ही मिल दिया हन ते इन आदी ही असी गल करनी है जिड़ा इस तो लावा कुछ फुटकल कवतावा भी है जिड़ियां वीरसी साहिदे अदीन रखियां जान दिया हन पर एथे असी सिर्फ छे लोगवारानूं ही विचारना है ते ए वीरसी का प्रमप्रा है पूरव नानकाल, नानकाल तों पहला ही यानि की आदकाल दे विच्छी ही शे लोगवारां दी रचना कीती जासु चुकी सी ते इन्ना दा सब तो पहला जिडा संग्रय है ओ त्यार कीता सीगा पंडत तारा सिंग नरोतम ने पंडत तारा सिंग नरोतम ने इन्ना शे लोगवारां दे कुश नमूने एकठे करे पूरियां एह लोगवारां सानू नहीं मिल दियां इन्ना दे कुश नमूने सानू मिल दे हन जिन्ना दा संग्रय कीता इन्ना ने गुर्मत निर्ने सागर दे विच ते उन्ना शे लोगवा है जड़ा हो छोटा है ते इना दे विच जड़ा विशावस्तु है वो ले आ गया है जोद खेतर दा ते सूर्म्यादी लड़ाई इस दे विच ब्यान कीती गई है ते इना दा जड़ा विशावस्तु है वो जार जोरू ते जमीन है जार दा मतलब संपती जोरू दा मतलब इ ऐस दे आले द वाले ही इन आ ना कठवस्तू है जड़ा हो उस्रया होया है ते इना दी बूली केंद्री ते ठेथ है इस तो छुट्ट सी इस दे बारे ए भी कह सकते हैं कि इस तो बाद जडिया वारा लिखी है गई जमें चंडी दिवार लिखी गई नजावत दिवार लिखी गई उन्ना दे नाल एहे मेल खांदियान हो सकता है जो ए वारा लिखियां गई या इन्ना दे करता इन्ना नू पड़या होए इन्ना ने ते उस दे नाल कुछ प्रवावी ग्रैन कीता होए इन्ना लोक वारादिया तुनियां उपर ही बाद वेच गुरू साहबाना दवारा आद ग्रांत वेच शे अध्यात्मक वारां दी रचना कीती गई। तुनियां उपर ही बाद ग्रांत वेच गई। तुनियां वारां दे वजों इन्न जाने आद ग्रांत वेच ग्रांत वेच गई। इनना लोकवारां दी गल कर दें हाँ, सब तो पहली वार जड़ी लोकवार है, वो साथे कोड राय कमाल ते मौज दी वार है, इस दे विच जड़ा कथा वस्तु है, वो ये है कि राय कमाल ते उस दा प्रा है सारंग, राय कमाल ते सारंग ये दो प्रा हैं, राय कमाल है उहो जायदाद सबंधी चागडे कार्ण जिड़ा ये सारंग दी संपत्ती है उस दी जायदाद है उसदे कावजा कर लेंदा है ते उस दे उते चूठी तो मतला के पावचूठा रोप ला के दोश ला के की दे उते सारंग देव ते दोश लाके दोशा रोपन करके चूठा दोश लाके ते असनू कैद करवा दन्दा है ते बाद देविच जिदो कैद चो बार होंदा है सारंग ते उसनू तो खेडाल श्राव विच जैर देके मार दन्दा है पाव जड़ा रायक माल सी उसने अपने ही प्रा है कौन रायकमाल ये स्वार दा खलनाएक है फिर सारंग दा जड़ा पुत्र है मौज उसनु जदो एस गाल दा पता लगदा है तो ओ अपने पिता दी मौज दा बदला अपनी चाचे रायकमाल तो लेंदा है जीदा की सानु उस दी जड़ी वार लिखी हुई है उस दे विच जो सानु पता लगदा है जी में जड़ी ये आखरी पंक्ति ये विच्छ मौज जे करवदायां कर चाचे ताहीं मौज आपने पिता सारंग दी मौज दा बदला अपने चाचे रायकमाल तो लेंदा है ते मौज जे करवदायां पावो जेत गया दे उदे करवदायां ते जा रही हैं ते उस दा चाचा है जिड़ा जिसने आपने प्राणू मार्या सीगा पाव रायकमाल उस दे करता हां पावो जोनतों हो रहा है ते ए जड़ी वार है इस दी तुनी उपर गुरु अर्जन देव जी दी गौडी दी वार है जड़ी ओस नू गौण दा संकेत दि जन्दी है ओमें ही गौडी दिवार नू गौण दा संकेत है गौडी दिवार जड़ी लिखी गई है शिरी गुरु अर्जन देव जी द्वारा इस से तुनी दे उपर गौण दा इसनू संकेत दित्ता गया है एस तो बाद साड़े कोल दूजी लोकवार है जड़ी ओहो ट लादन दी है ते इस से त्रीके दे नाल सारंग दा पुत्र असराज है जड़ा असराज दे उत्ते चूठा रोप लादन दी अवसदी माता जी में पूर्ण पक्त दे हाथ पैरवड के उसनू जलाद छटद दे हन जंगल दे विच उसे त्रीके दे नाल असराज नू पूर्ण पग्त दी कहानी दे नाल मिल दी जुल्दी है ते असी असदार न मून ना देख सकते हाँ पब क्यो शेर सरदूल राए रण मारू वज्जे खान सुल्तान बढ़ सूर में विचरण दे गज्जे खत लिखे टुंडे असराज नू पात शाही अग्गे टिक का सारंग बापने दित्ता पर लज्जे हते पाई असराज जी शाही कर सजे बादे विच पाव उसनू राजवी जिड़ा उसदा पिता है जिड़ा सारंग है असराज नू देदन दा है एस वार दी तुनी दे उपर गुरुनानक देवजी दी जड़ी आसा दिवार लिखी हुई है ओसनू गौन दा अदेश है अपा फेर तो एहे दोहराल ये गाल कि जड़े त्रीकिनल तुन्डे असराज दी वार दा गायन कीता जंदा है ओसे त्रीकिनल आसा दिवार नू ग सिकंदर इब्राहिम दी वार सनुती जी लोकवार दे रूपदे विच मिलदी है वीरकाव दे विच इस वार विच सरदार सिकंदर वनो इब्राहिम तों ब्रह्मन स्त्री दी जत बचाउनली जांगलाडन दी कटना दा वरने पाव इबराहिम है जिड़ा इत्थे खल पतर है, खलनायक है, जिड़ा की किसे ब्रह्मन स्त्री नूं बेपत बेज़ित करना चौंदा है, पर सिकंदर उसनू एक आम नहीं करनेंदा, सिकंदर इबराहिमनों हुरा के संगला नाल इस प्रकार बन दननना है, जिमें बांदर न गलती मना के नमूना विखन वाला है पापी खल वराहम पर चड आय सिक अंदर पेड दोहां दा मच्या वड रन दे अंदर फड़या खल वराहम ने कर वड अडंबर बद्दा संगल पाए के जन किले बंदर जडिया पगल कर इसी ना कि इबराहिम नुँ वो हो संगल दे नाल बन के शड़न दा है जिमें बांदर नुँ किले दे नाल बन्या होवेता इत्थे सनुहा असरस भी देखन नुँ मिल दा है अपना हुकम मनाय के छड्या जागंदर श्री गुरु अमरदाह जी रचित जड़ी गुजरी दिवार है ओस नु एस वार दी तुनी दे उत्ते ग पुजरी दिवार है हो नसी देखते हैं लल्ले बहली में दिवार लल्ला ते बहली मा कांगने दे राजपूत सरदार सन लल्ले दे देश दे विच काल पैजन दा है ते ओस काल तो बचाउन दे लई बहली मा उसनु अपने हिस सिदा पानी दिन दा है ते ओसनु ए केंदा है कि फसल दे विच्चों उसनु हो कोश हिसा देवेगा लल्ला दी जिदो फसल पाक के त्यार हो जान्दी है ते बहलीमा उस तो अपना हिसा मंगदा है ते लल्ला इनकार कर देंदा है पाव लल्ला है जिड़ा ओखलना एक पात्र है इस वार्दा क्योंकि उसने एह सविकार कीता सेगा कि मैं जो पाणी ले रहा है उस दे बदले फसल दा कोज हिसा देंगा पर फसल पककन तो बाद ओहो मना कर देंदा है ते फिर दोना दे विचे से गालनू लेके लडाई हुंदी है ते बहलीमा ललेनू मार देंदा है इस उनसार ललादा सेरताड नालों अलग प्या इंज जाबदा है जिमें वाहन विचे टीमा पईया होन ता एथे जेडा उपमा अलंकार है सानू इस दे विचे मिलदा है देख दें हाँ काल ललादे देश दा खोया बहलीमा पावस ने आपने देश देविचों पाणी दे के उस दा काल दूर कीता हिस्सा छठा मनाएके जल नैरों दीना छीमा हिस्सा उसनू देना से विकार करया सी ललादे जेडा की बादे विचे हो मुकर गया फिराविन होए ललादे रण मंडे आतीमा पेड दुहां विच मच्या सट पई अनीमा सेरतड डिगे खेत विच जो वाहं टीमा देख मारे लले बहलीमने रण में तरसीमा ता यह नमूना सानू इस वार दे विचों मिलदा है इस वार दी तुनी उपर शिरी गुरू रामदास जी दी वड़ांस दीवार है जड़ी ओसनू गौन दा अदेश है अगली वार देख दे हां सी हसने में में दीवार इस वार विच दो राजपूत सरदारा दी आपस विच इर्खा करके लडाई दा वर्ण है दो राजपूत सरदार केडे हन में मां धे रसने में में ने हसने नूँ कैद कर लेA पर वो रात नूँ चोरीबाच निकलिया ते फोज लेके में में नाढ फिर तो लड़नों दाये ते बहादरी ना लड़़दा होया मारे आगया इस वार्दा करता माखा नादा टाडिसी जो वार्दी तोक तो सपस्ट हुनता है सानू इन लोकवारां दे करता दे वारे ता नहीं पता चलता लोकवार्दा जिड़ा करता है पाव इन नू लिखन वारा है हरेक वार दिवारी नहीं बिल दी पर एस वार देवचे कतोकों दी है जेड़ी तो इस पस्त होंदा है कि एस वार दा करता है जिरा पाव हसने में में दी जेड़ी वार है उस दा करता माखा नामदा टडी है जेड़ी एक पंक्ति है आखे माखा टाडी है गह migrated माख्खा नाम दा टाढडी है इसवार विच मैंमा बेई मानी नाल हसने नू मारदा नू मारदा है अत्य, ते वारदा नमुना, इस तरह है मैंमा हसना राजपूत राए पारे पटी, हसने बेई मानी नाल मैंमे खटी, पेड़ दोहादा मच्या सिर्वगे फटी, मैंमे पाई फतेरण गल हसने कटी, बन हसने नुछड़े आजस मैंमे कटी एस वार्दी जड़ी तुनी है, ते ओस दे अदार ते गायन कीता जन्दा है, गुरु रामदास द्वारा रचित जड़ी वार है, सारंग दिवार पाव एस दी जड़ी तुनी है हसने मैं में दिवार दी ओस दे तुनी दे उत्ते गाया जानता है केडी वार नू सिरी गुरु रामदास जी दवारा रचित जड़ी सारंग दिवार है ओस नू होन असी काल कर दे हां मुसे दी वार दी इस वार दी वारतान सार आपनी मंगेतर दे किसे होर नाल व्याय जानूते मुसा उस दे पती नाल जांग लाड़के उसनू खोले होंदा है ते फेर उसे इस तरी दे सात ते तरम दी अपील तो प्रवावित होके वापस उसनू उस दे पती दे नाल तोर देंदा है पावे की जड़ा मुसा है उस दी मंगेतर दा व्या किते होर कर देता जान्दा है ते जिस दे नाल उस दा व्या होंदा है मुसा लड़दा होया उत्थों अपनी मंगेतर नू लाय होंदा है पर इस तरी जड़ी अपील कर दी है उस तो प्रव उसने एक वदिया सनु आचरन इस वार्दे विच पेश करके दिखाया है। नहीं कीता सी ता एसनु आसी एक सदा चारदावदार्न मन सकते हां। इस तो बाद तेन वारां होर मद काल दे विच लिखियां लोक वारां जिनना दी गाला पां अग्ये चलके करनी है। ते एहे कुल नौ लोक वारां मिल जांदी हां। एस गालनू फेर तो मैं दोहरा दे हां कि आपां गाल कर रहे हां आद काल दी। ते आद काल दे विच सानू मिल दियां हां छे लोक वारां। कोल नौ लोक वारां हां ते तेन मिल गियां सानू अग्ये चलके मद काल दे विच। जिनना दी गालन सी अग्ये चलके करांगे ते होनसी एहे जडियां छे लोक वारां हां उनना दी गालन सी कर चुके हां। इनना लोक वारां दे जडे गौन दे अदेशन पाव जडियां दे आत्मक वारां नू इनना दी तुनी दे उत्ते गाया जन्दा है। ता ए जरूर ही उस समय अपने समेधियां परसेद लोकवारा रहियां होण गियां ते एस तोसान नूँ पंजाब 20 माज 24 वेचे न वारा दी लोक प्रिता ते परचलत होण दी जानकरी भी मिल दी है होण सी एन शे लोकवारा नूँ एक चाड़ दे रही समय दे हां कि केडी वार नूँ केडी तो नी दे उत्ते गाउन दा अदेश है सिकंदर इब्राहिम दी वार है चेडी ओसी तो नी दे उत्ते गूजरी दी वार गाई जन्दी है लल्ले बहली में दिवार है जड़ी ओस दी तुनी दे उत्ते वड़ांस दिवार गाई जन्दी है हसने में में दिवार दी तुनी दे उत्ते सारंग दिवार दा गान हुंदा है मुसे दिवार है जड़ी ओस दे उत्ते कानडे दिवार दा गान हुंदा है ते इनना दे विशावस्तु जर जो रूते जमीन एही ही रहन दे हन इनना दे विचों कोई ना कोई एकना दा जिड़ा विशा बंदा है पाविना दे विशावस्तु है जिड़े हो बहुते विशाल नहीं हन जर जो रूते जमीन दे आलेद वाले ही कुम दे होए सनू नजरा आप सब विद्यार्तियां दा बहुत बहुत तन्वाद